इस वीडियो में क्लास नाइन्थ एक्सरसाइज 13.2 का पहला क्वेश्चन करेंगे। इस एक्सरसाइज को करने के लिए आपको तीन फॉर्मूले याद होने चाहिए, जिसमें curve surface area of cylinder two pi R H, total surface area of cylinder two pi R H plus R and cost. ये कॉस्ट क्या है, अभी जब हम सवाल करेंगे तो आपको पता लगेगा कॉस्ट के बारे में। इस एक्सरसाइज में या फिर इस पूरे चैप्टर में जो एक्सरसाइज हैं उनमें बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जिसमें कुछ आपको कॉस्ट निकालना होगा। तो उसका जो कॉस्ट का जो फॉर्मूला है वो है रेट इनटू एरिया। तो ये तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं इस पूरी एक्सरसाइज को करने के लिए। चलिए सवाल पढ़ते हैं। The curved surface area of right circular cylinder of height 14 centimetre is 88 centimetre square. Find the diameter of the base of the cylinder. तो आपको इस सवाल में दे रखा है, हाइट दे रखी है सिलेंडर की जो कि है 14 सेंटीमीटर और कर्व्ड surface area भी आपको दे रखा है 88 सेंटीमीटर स्क्वायर। ठीक है, तो आपको बताना है डायामीटर, और आपको डायामीटर पता है कि डायामीटर इक्वल होता है टू इंटू आर के। सो हम यहाँ पे आर निकालेंगे पहले, वहाँ से फिर हम डायामीटर निकाल देंगे। तो हमें पता है जो कर्व्ड surface area है उसका फॉर्मूला होता है सिलेंडर के लिए two pi R into H, और ये हमें दे के रख रखा है उन्होंने, कितना वैल्यू है 88, तो वैल्यू रख देते हैं, यहाँ से वैल्यूज़ रख देते हैं। पाई का वैल्यू 22 बाई सेवन। देखिए जब तक क्वेश्चन में आपको बोला ना जाए कि पाई का वैल्यू 3.14 रखिए, तब तक आपको 22 बाई सेवन ही रखना है। आर का वैल्यू हमें नहीं पता है, एच का वैल्यू हमें दे रखा है 14 is equals to eighty eight। ठीक है, सो ये सेवन जो होगा वो 88 के मल्टीप्लाई में जाएगा, और जो ऊपर वाले ये प्रोडक्ट में है two into twenty two into fourteen, ये सब कहाँ जाएंगे, 88 के नीचे। सो ये इक्वेशन कुछ ऐसे बन जाएगी, 88 इंटू सेवन डिवाइड में ये सब नीचे जाएंगे, two into twenty two into fourteen. ठीक है, सो ट्वेंटी टू से ये फोर टाइम्स कैंसिल होगा, और ये टू टाइम्स कैंसिल होगा, और ये सेवन टाइम कैंसिल होगा, और ये वन टाइम कैंसिल होगा। तो आर का वैल्यू आ गया हमारे पास कितना, वन सेंटीमीटर। तो डायमीटर कितना आ जाएगा हमारे पास, टू इंटू आर. ठीक है, तो आर का वैल्यू कितना आया, वन, तो ये कितना आ जाएगा, टू सेंटीमीटर। सो ये जो सिलेंडर हमें गिवन है इसका डायमीटर है टू सेंटीमीटर।